पूरी तरीके से सियासी रंग चड़ चुका है गैंग्रेप आरोपी पर बुल्डोजर एक्षन क्यू सियासी टेंशन आरोपी नेता एसपी का है और बीजेपी का आरोप है कि अखिलेश मज़बी चश्मे से संवेधन शील मामले को देख रहे हैं आयुद्या में गैंग्रेप केस में पुलिस पुषासन की टीम ने बड़ा एक्षन लिया आरोपी एसपी नेता की अवैध बेकरी पर बुल्डोजर चलाए गया बुल्डोजर से अवैध बेकरी और तालाप के सामने खड़ी की गई अवैध दीवार को गिरा दिया गया गैंग्रेप केस में एसपी नेता मोहिन खान को पहले गिरफतार किया जा चुका है आयुध्या में 13 साल की बच्ची से गैंग रेप हुआ था बुल्डोजर एक्शन पर अखली शादो ने सवाल उठाए है एसपी के देक्ष अखली शादो और आयुध्या से एसपी सांसत अवधिश प्रसाद ने डिने टेस्ट की मांग की है वहीं मायवती ने पूछा कि अखली शादो बताएं कि डिने टेस्ट का मतलब क्या है साथ ये भी बताएं कि एसपी ने अपने शासनकाल में कितने डिने टेस्ट करवाए थे आज इसी पर करेंगे डिबेट लेकिन सबसे पहले आप एक रिपोर्ट देखे गैंग रेप का गुनेगार आप बुल्डोजर वाला प्रहार गैंग रेप के आरूपी मुहित खान की बेकरी को जबी दोज कर दिया गया है सीमोगी ने जो रेट की जो पीरताथ की उसके पजलों को आसोसन दिया था सक्ट करवाई करेंगे उस सक्ट करवाई की तड़ी में आप देखिए किस तरह से यहां बेकरी हुआ करती थी अभी हम मैदान बजार आ रहा है इस बेकरी को जमी दोज कर गिया गया है और आप देख भी रहे हैं बगल में तलाब बना हुआ है उसी के तहट जो है यह कारवाई की गई है दोस्तिकरण की इस समद्र में अभी जांच की जा रही है और जैसे जैसे संपत्तियों को पता चलेगा उसमें जो भी अवैद होगी तो उसमें विद्रीक और उचित करवाई की जाएगा वीजेपी कावार अखिलेश दे रहे मजभी आधार जो भी दोसी है उसके खिलाब कारवाई की जाए इन्नों सेंट को फसाया न जाए और इसको और अच्छा आने के लिए डिने टेस्ट लगा लिया जाएगा मायावती का सवाल अखिलेश ने करवाई थे डिने टेस्ट पीजेपी कारो रेपिस्ट को बचाना चाहते हैं अखिलेश उनके पार्टी का नेता बलातकार करता है मुईदीन का और अखिलेश यागा उसको बचा रहे हैं और डिने टेस्ट की मांग करते हैं आपकी मांग ये बताती है कि आप कहीं न कहीं सारे मामलों को धर्म के चसमे से देखते हैं और धार्मी का अधार पया आप बलतकारियों को बचाना चाहते हैं और डिवेट की शुरुबात कर उससे पहले में मानुस से आपका परशे करवा दिते हैं हिरो बाच पेज ये हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप प्रवक्ता हैं भारती जनता पार्टी के अनराग बदोरिया जी थोड़े दिर में हमारे साथ जुड़ने वाले हैं आप समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता हैं प्रयंका गुपता जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं कॉंग्रेस पार्टी की नेता है प्रवक्ता है और राजेश पासवान साथ हमारे साथ जुड तेंकि मुझे लगता है कि उनकी इन बातों का जवाब बहन माया वती जी ने दे दिया कि जब अपना सासन कालता तमाम घटनाओं उन्होंने डिने टेस्ट की बाद हाँ वो ये डिने ये जरूर दिख रहा है कि तुस्ती करण की बात जम कर उनके डिने में आ रही है और इस ड अपरादियों चाहें बलातकारियों उसके पच्छ में वो खड़े होते और मुझे लगता योगी आधितनाथ की सरकार में उनकी ये बेद पूरी तरह खुल चुका है जब माफियाओं पे बुलोजर चला तो सामने आ गए जब बलातकारियों पे बुलोजर चला तो सामने आ गए और ये भारती जन्ता पाटी लगातार कहती रही है सरकार में चेहरे भड़े ही बदले हो मुलाहिम सिंगों या अकले स्यादों हो ये सरकार अपरादियों के सयोग से बलातकारियों के सयोग से ही उन्होंने चलाई और यही बात दिके हर अपरादी के साथ खड़ा हो वो चाचा की उम्र का हो गया उससे गलती हो गई और बचाने के लिए अखलेश जी सामने आ गए क्योंकि पिता जी की कही बात पर समाजवादी पाइटी चल रही है और वो बचाने के लिए खड़ेंगी डियाने टेस्ट हो जाए अरे भाई उनके काल में बहुत सारे बलातका पर चल जाता है फिर वो ना पाइटी देखते ना मर्यादा देखते ना सीमाय देखते ना समाज देखते ना देश देखते ना प्रदेश देखते हैं पहले बोला फिर बोल ला हूँ कि इस समाज के अंदर बच्ची के साथ महला के साथ कोई भी अन्याय करेगा उसे कड़ी सी कड़ी सजा मिलनी चाहिए यह मांग हमेशा से मेरी रही है लेकिन मेरी मांग यह भी रही है कि दोशी कोई हो जो दोशी है एन ऐसा ना हो कि गलती से हम जो दोशी नहीं है उसको सजा दे दे इसलिए नार्को टेस्ट और डियने टेस्ट हो जाएगा चो दोशी होगा उसको ऐसी सजा देना कि नजीर बने हम तो हमेशा से कहते हैं, मैं इसे पूछता हूँ, हमारी सरकार थी, क्या बीजेपी नार्को टेस्ट, डियने टेस्ट किसी के लिए मांगा, क्या इन्हों ने यहां बीएचिव की घटना होई थी, तीन-तीन अपरादी थे, क्या उनके बुल्डोजर गया था, मैं पूछना च चाता हूँ, क्या लखनू के अंदर में आपने क्यों शक क्यों होता है, शक तब होता है, जब लखनू में बीस बच्चे बदमाशिया करते हैं, एक बेट, एक बेहन और भाई को चेड़ते हैं, उसके बाद बिदासवा की अंदर में तो लोगों का नाम लिया जाता है, हमें लगा कि आप इस पर सियासत नहीं करेंगे, पीडित की मा ने एक बयान दिया, मैं उसको परदू, उसके बाद फिर मैं आप से सवाल करूंगा, पीडित की मा ने कहा कि जब मैं पुलिस चौकी गई तो मोहिन खान की तरफ से जो वहां पर मौजूद था, उसने कहा कि प BJP, BJP सरकार ने क्या मांग की थी, क्या हम सप्ता में थे किसी के DNA टेस्ट की, तो अगर उन्हों ने मांग नहीं की थी, तो आपने करवाए कितने लोगों का DNA टेस्ट, आप ये बता दिजिए, चलिए नहीं मांग की लिए दो हजार बारा में दो हजार बारा में मोहिंद खान के घर में पुलिस चोकी खुली जब सत्ता में आप थे मालिया अकारण विवस्था मर गई मैं आपसे सवाल कर रहा हूं बोदरिया जी कि आपके नेताओं में इनसानियत जिन्दा है समाजवादी पार्णी में इनसानियत जिन्दा है आपका पृत्री दिमंडल अभी तक मुलाकात करने के लिए उस पृत्र परिवार से आपके नेता के उपर आरोप लगाया आप करें मैं सवाल बीजेपी से पुछूँ आप यह करें पुलिस सिस्टम मर गया है ना मान लिया मर गया है आपके भीतर इंसानियत जिंदा है कोई भी समाजवादी पार्टी का नेता अभी तक परिवार से मुलाकात करने क्यों नहीं गया समाजवादी पार्टी का कोई नेता अभी सक्विर्ट परिवार से मुलाकात करने क्यों नहीं गया हम किसी की चापलूसी करकियां तक नहीं पहुंचे मैंने छोड़ दीजे चापलूसी और one to one मत करी मैं आप से सिधा से सवाल कर रहा हूँ आप लोग मुलाकात करने क्यों नहीं है आप मुझे बोल ले दीजे होगी आप सवाल होगी आप तो नहीं है आप इसलिए कह रहा कोई नेता परिवार से मुलाकात करने क्यों नहीं गया अरे मैं जो सवाल कर रहा हूँ उसका जवाब दीजे ना अभी तक समाजवादी पार्टी का कोई नेता मुलाकात करने क्यों नहीं गया परिवार से आपने आरोपी को पार्टी से बाहर क्यों नहीं निकाला और किसको अप इमान बेचाव जो आप अच्छी तरीके से जानते हैं एक रेप के आरोपी के बचाव में पूरी पार्टी उतर आई और आप के रहें एक इमान बेच दिया है इमान महिन खान ने बेच दिया है और उसके बचान जो लोग उत्रे हैं उन्हों ने बेज दिया बदोरिया जी आवदेश परसाथ के साथ उट रहा है बैट रहा है खा रहा है पी रहा है और समाजवादी पार्टी का कोई निता अभी तक पिरित परिवार से मुलाकात करने नहीं गया आप ज्यान दे रहे हमको ठीक है ओके आप उलचलूल बोलों के तो आप नहीं बोले देगे आपको समाजवादी पार्टी अभी तक परिवार की पास क्यों नहीं गई कि आप सरकार की चाप पुरसी कर रहे हो चुवकि सरकार को बचाना चाते वाप सरकार की तरफ रहां की पर नहीं अग्या अनुराग बदौरिया समाजवादी पार्टी का कोई नेता पेडित परिवार से बीतक परिवार से जाकर जोड़िये अरे आप ट्रैक पर आईए और इमान पर बात करिए जी हलो मिश्टा बदोरिया गेट आउट अपर अबे तबे की बाषा का इस्तिमाल मत करी हैं मिस्टर बदोरिया आप होंगे पत्तकार अपने घर के पत्तकार होंगे, मैं फिर से आप से बोल रहा हूँ, अगर तमीज से बात करेंगे, तो आप इस पैनल में रहेंगे, वरना दफा हो जाए है, यहां से आपकी जरूरत नहीं है, मैं फिर आप से कह रहा हूँ, मुझे आपकी जरूरत नहीं ह चुब रहो तोम चुब रहो गेडाउट लोस्त अदमी को विंडो से लेंका जी अभी तक समाजवादी पार्टी का विपक्ष का कोई भी निता पीड़ित परिवार से मुलाकात करने क्यों नहीं गया सबसे पहले तो मैं इस घटना की पूरी तरह से भत्सना करती हूँ और इस घटना को जो एक तरह से उत्तर प्रदेश में इस तरह के महिलाओं के उपर अत्याचार हो रहे हैं उस साफ साब दिखता है उत्तर प्रदेश महिला आप रात में आज नंबर वन हो चुका है और यह जीता जाता उदारण है क्योंकि उस बच्ची की कंप्लेन दो महिने तक लगातार नहीं लिकी गई इसकी जिम्मेदारी किसकी है वो बहतर तरीके से आपके दर्शक समझ सकते हैं कि क्या चल रहा है उत्तर प्रदेश में इससे पहले एक आडियो वायरल हुआ था जिसमें ए बच्ची के साथ पलतार भी हुआ और उसके साथ में प्रियंका जी दो बाते एक तो पुलिस उसकी नहीं सुन रही थी क्योंकि पुलिस चौकी मोहिन खान के घर पर चल रही थी एक तो यह बात हो गई और उस मामले बें देखिए पुलिस वालों पर एक्शन भी होगी प्र ये कर रहा हूं कि जो लोग आरोपी के बचाव में उतर आए हैं ये हकीकत है इस प्रदेश की कि अगर कोई ब्रलतकार पीड़ता अपनी अपने लिखाने जाती है तो आपकी बारती जुनता पाटी की नेता कहती है पाच माली मैंने वह बात आपकी बात माली और याद से नही ने थाना है किया मैं कहाँ पुलिस वालों पर भी lawyer आलोपी पर भी आक्षिन हो रहा है उस अक्षंश से भी दिक्क्त है लेकिन अभीयत विपक्ष का कोई भी नेता पृटित परिवार्स से मुलाकात करने उनके आश्व पोश्निक नहीं राजेश पासवान जी, रूदपूर से लेकर महमूत पूर तक की बात सब लोग कर रहे हैं, लेकिन कोई इस बात का जवाब नहीं दे रहा है कि पीरित परिवार से मुलाकात करने विवख्ष का कोई नेता क्यों नहीं गया, समाजवादी पार्टी की जिस नेता पर आरोप है इसको पार्टी से अभी तक बाहर क्यों नहीं किया गया, इसका जवाब कोई देने को तयार नहीं है, अलबत्ता कारिवाई पर सवाल सब खड़ा कर रहे हैं पूरी तरसे सरकार का फेलियोर है, दूसरी बात मैं कहाना चाहूँगा, बहुजान समाज पार्टी की एक ऐसी पार्टी है, जो अपने पार्टी के दौरा अगर कोई गलत काम करता है, तो उसके ऊपर एक्सेन लेती है, अपनी पार्टी के रहने के बावजूद, सरकार में रहने के बावजूद, बाकि जितनी पार्टी के समर्थपू को उसको सबचाव करती है, तो बीजेपी भी अपनी पार्टी के बलतकारियों का फूल माला पाना के स्वागत करना, अपनी पार्टी के लोगों का बचाव करना, और दूसरे और कोई और जाती धर्म का है, तो प्रस्ताव पारिट कर देना चाहिए कानून बाया देना चाहिए कि आरोपी चाहिए कि सिवे जाती धर्म का हो उसके उपर करी से करी करवाई की जाएंगे और कोई दली तो बीसी कम्मेटिक आएगा तो उसके उपर बुलोजर चला देंगे या निया की आप यह करें कि सेलेक्टो कारवाई है इसका जवाब महीर वाजपई से लूँगा लेकिन एक बड़ी खबर आ रहे हो दश्कुप बता दे आयुद्या गैंगरे केस से जुड़ी बड़ी खबर आई है सीम जोगी ने रे पीडिता की मदद की है पीडित के परिवार के लिए मदद राशी बेजी है सीम ने पांच लाक रुपे की साह साहिता राशी का चेक लेकर पहुंचे थे पीडित के मास से उन्होंने मुलाकात की और साहिता राशी का चेक उनको सौपा है सीम जोगी की तरफ से पांच लाक रुपे के अर्थिक शाहता पीडित परिवार को दी गई है उन्हाव के बलतकारियं पर बॉल्डोजर चला था था सवाल यहां पर एक ख़ड़ा हो रहा है एक तो आरोप लगा है छा रहा है सेलेक्टो कारवाई आप लोग कर रहे हैं किसी मामले में कारवाई होती है बुल्डोजर एक्षन देखने को मिलता है लेकिन किसी किसी मामले में नहीं देखने को मिलता है दूसरी तरह सवाल ये भी उट रहा है कि अगर मोहिन खान के घर में पुलिस चोकी चल रही थी तो ये बात पुलिस के अलाधिकारियों को नहीं मालूम थी क्या ये बात शासन प्रशासन को नहीं मालूम थी 2012 से चल रही थी 17 तक समाजवादी पार्टी की सरकार थी लेकिन 17 से लिकर अब तक आपकी सरकार है देखें बहुत सारी बातों में जो अब्तत थिर सही है उनको जुटलाने का देखें कोई अधिकार मुझको प्रवक्ता के नाते नहीं बनता हाँ उसके या चौकी चल रही थी पर क्या है कि कई बार चौकीया मकान में खुलती है और सरकार की फाइल में दर्ज रहती है और जम तक कोई ऐसी घटना नहीं होती उसका भेद या उसकी जो सामने इस्तिती उती वस्तर नहीं आती है जहां तक अभी आपके दलिछ चिंतक महोदय ने कहा कि इसाथ कारवाई पार्शियल होती है कभी इनके पक्षव होती कभी सिलेक्डिव होती कहता हूं ऐसा नहीं है भाती जनता पार्टिंगे जहां कई भी ऐसी कारवाईयां हुई है किसी को नहीं देखा गया ब्राममण है ठाकुर है डलित है बैकवर्ड है बनिया जो दोसी पाय गया हाँ जो अभी तक गुल्डोजर जिवाद रही जो तो बोल रही चल सकता है ठीक है राजेश जी टोकटा की नहीं मैं कर रहा हूं कि हाँ ठीक है भी फिर से आऊँगा आपके पास आँगा अपनी बात पूरी करिया लिए कि लेकर जी नहीं होती है कारवाई आपके देखने का नजरिया सेलेक्टिव है क्योंकि आपको किसी वोड़वाइंग की चिलत उनको नस्तनावूत हमारी सरकार ने किया योगी आदितनाजी एक सक्त प्रसासक है और वो रहेंगे जब तक वो मुखमंत्री है आप उनसे इस तरह के अपरादी बलातकारी कोई रिलीव की उमीर नहीं कर सकते हाँ जहां पुर्डोजर चलता है वो निर्मान अवäय होता हुआ आपने गंती किया, आपने अपराद किया आपने पाप इस लेवल का कर दिया कि समाध में तरहाई तरहाई मची है दन जाच होती है और फिर आपके गलाब जो कारवाई होती है वो नियमा नुकूल होती है और केवल हम वही चीज़ कर सकते हैं जो आपने कानून से अलग हट कर किया बुरोजर उस पर चलता है प्रियंका जी काउंटर करना चाहते हैं लिगे मैं ब्रजेशी को चर्चा मुशारी करना नहीं पाया हूँ ब्रजेशी क्या आतीत में ऐसा कोई वाकिया आपको याद है कि किसी मामली में पहले डियने टेस्ट हुआ हो और उसके बाद कोई एक्शन हुआ हूँ सवाल आज मायवती की तरफ से उठाए गया कि क्या समाजवादी पार्टी की सरकार में किसी रेप के आरूपी का पहले डियनेटेस हुआ था क्या कभी नहीं हुआ ये कभी नहीं हुआ ये जबरन बात की जा रही है वास्तों में दो चीजे एक साथ करती है जब हम यह भी कहते हैं किसाफ उत्ता बिज़्स है फुलिस कारवाई नहीं करती हैं जिन मामलों में अपने लोग फचते हैं वहां पर इसमें उतराते हैं किसाफ जाजकर लिजाए यने प्रिष्ट करा लिया जाए और निया जाए लोगों को गलत आद्म हम स्टाफ तो आ नहीं सकते सामने तो इस तरह की बातों से सारे मामिर को रफा दभा करने का प्रयास हुँआ है क्या कि जब सारी कारवाई तरह हो रही है उसकी माहा कह रही है उस पर तमाम बाते सामने आ लेकिन अवधे प्रफ़ाज यह कहते हैं किसी निर्दोस को नफस्साया जाए तो क्या उन्हों जाज की उन्होंने जो जो निर्दोस कोई हो गया तो निर्दोस जो है निर्दोस यह सिर्प यह है कि अपने न फसने पाए अपने न अपनों को बचाओ और सारा मामला ये कर दो इसे गोल माल करके इदर दर बात धुमा करके पुलिस नहीं कर रही है अब पुलिस को करना चाहिए था तो पुलिस को करने दीजिए आप पुलिस को कारवाई करने दीजिए ये नहीं होना चाहिए मुझे पोलने दिजेगा जैसे आपने वीजेपी को शांती से बोलने दिया और BJP की समर्थन को बोलनी दीजे इतनी सांती से मुझे बोलने दीजे ना जाले इंतर से बोलने दूँगा सभिता से आप बोलने दे रहेते ना मैं तो इतनी सभिता निवाता हूँ और मैं तो कोई गलत सब्सक्राइम इस्तिमाल भी करता हूँ दोड रही है दो मेहने से तो शर्म की बात किसके लिए सरकार के लिए ना शर्म की बात एक माँ दोड रही है एक बच्ची की माँ दोड रही है और आप कहरों महलाओं के साथ हमान नयाय करते हैं और दो मेहने से बच्ची की माँ दोडती रही और पुलिस के कान पे जून ही र सबस्क्राइब से वहां पे खुली थी चौकी, तो क्या करी 2017 के पास से सरकार, इसके मतलब पुलिस मिली जुली है, अप रात बढ़ रहा है, कोई ठीक कह रहा था, पुलिस पैसा लेती है उत्तर परदेश के अंदर में, इनके ही डियाईजी कह रहे थे, इसके मतलब पुलिस बिखी हुए उत जो भी इसका जम्मेदार है, उसे सक्ट से सक्ट सगा मिलने चाहिए, लेकिन उत्तर परदेश में आज जो हाल है, जॉनपूर में भी आज एकबल अतकार हुआ है, उस बच्ची को जो भारती जंता पार्टी की किसी नेता की ही बच्ची, तो आपको लगता है कि उत्तर जारा बजी के महिला यहां गहने पेन के घूम सकती है, लगातार रे केसे की घटनाय बढ़ती चली जा रही है, और सरकार हाँ पे हाँ धरे बैठी हुई है, कहां है आपका रोमियो स्कॉइड, दोसी समाजवादी पार्टी, ठीक है, हिरवाचपे जी आपका जवाब, देखे, मैंने कहा ना, जो वस्तुता सत्य है, उसको मैं नहीं बचाने के, लेकिन अगर अन्राग बदरिया है, मानते हैं कि एक पीडित की माँ को दो महीने दोड़ना पड़ा, तो क्या समाजवादी उस पीडित की माँ को आट-दस महीने बियाने टेस्ट के बहाने और दो को बचाना चाहती है, किसी तरह मामले को लिंगरान करना चाहती है, तो महीने से माँ दोड़ रही थी, और आप उसको नहाई नहीं दिल अपाए, समाजवादी दोशी होगी, अब आप बोद देखे, आप बोलना है तो मैंने ही गोलना आता, मेरा पुरा सवाज सुन लिजे मैं दोड़ या पाटी होगी, अब आप बोलना चाहती है, तो अब आता बोलना ही यादे परदेश के नहीं कर पा रही है, और हम नहीं दिलाएगे चलिए गैरेंटी देता हूँ आपसे, आप आप दो, कि हमारी पुली स ρाज़ नहीं दो आप नहीं कर रहा है, हमारी पुलि आपके संवार पक्स में खड़े हो,नाय कहा दिलाओ आपके संवार, ठ drives नें जो भी दोशियों से कडी से कडी सजा मिले नजीर बने ऐसी सजा मिले, इससे जादर क्या बना वालूँytyy क्या सेलेक्टिव कारवाई हो रही है क्या इस वज़े से इस्तिती उत्पन्न हो गई है बर्जेश जी कि अब यह पुलिस की जाच आगे बढ़े तब समझ में आएगा पुलिस की जाच हो रही है अब यह कैसे मैं तरुक बिना जाच के नहीं कह सकता हो कि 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 निर्दोस पर कारवाई ना की जाए पहले दिया ने जब जाच आगे बढ़ेगी तब समझ में आएगा सारा कुझे अभी जाच वास्तों लेट हुआ है इसमें कौन कह सकता है लेट नहीं हुआ है अब जाच हो रही है जाच के प्रणाम भी सामने आएंगे और लेकिन एक समझने की है उसकी मात दो महिने से दोर रही है एक आदमी का नाम ले रही है लड़की भी एक आदमी का नाम ले रही है हम कैसे कह सकते हैं कोई निर्दोस है हम किस मुझे कहते हैं इस बात को कि निर्दोस पर कारवाई ना की जाए नहीं पहले एक नावाली के साथ रेप हु होगी उस मा की मनुस्थिति क्या होगी जो अपनी बेटी के लिए इनसाफ चाहती है और उसको दो महीं लग गए एफ आई आर लिखवाने में और उसे चौकी से कहकर भगा दिया जाता है कि चौकी तुम मेरे घर में चल रही है तुम क्या कर लोगी यह सिस्टम के लिए बहु झाल कर लोगी जाता है